हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप? Welcome to science chapter. तो स्टूडेंट आज हम पढ़ने जा रहे हैं Physical Properties of Metals. जो मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है वो मैं आपको बहुत ही आसानी से पढ़ाने वाला हूँ, वो भी सिंपल लैंग्वेज में। लेकिन आपको क्या करना है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। आप मेटल की एक भी फिजिकल प्रॉपर्टी कभी नहीं भूलोगे, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए व्हाट इज मेटल, राइट? पता होना चाहिए व्हाट इज मेटल, मेटल किसे कहते हैं, व्हाट इज मेटल। तो स्टूडेंट मेटल क्या होता है? A type of solid substance that is usually hard and shiny and that heat and electricity travel through. Metal क्या होता है? मेटल सॉलिड सब्सटेंस होता है जो क्या होता है स्टूडेंट, हार्ड होता है एंड शाइनी होता है, जिसमें हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी ट्रेवल होती है, उसे स्टूडेंट क्या कहा जाता है? मेटल कहा जाता है। कॉपर, आयरन, गोल्ड, ये सब मेटल के क्या है, एग्जाम्पल्स है। तो स्टूडेंट जो मेटल्स होते हैं, मेटल्स के फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज होती है। क्या होती है student? Physical and chemical properties होती है। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में हमें क्या पढ़ना है, physical properties of metals. Physical properties of metals. तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टेट। स्टूडेंट मोस्ट जो मेटल्स होते हैं, metals are solid at room temperature. तो स्टूडेंट ये जो मेटल्स होते हैं ये रूम टेम्परेचर में कैसे होते हैं स्टूडेंट? सॉलिड होते हैं। कैसे होते हैं? सॉलिड होते हैं एट रूम टेम्परेचर। स्टूडेंट यहाँ एक्सेप्शन है मरकरी एंड गैलियम, जो कि solid state में नहीं होते। देन स्टूडेंट हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं, जो कि स्टूडेंट्स लस्टर। जो मेटल होते हैं स्टूडेंट क्या होते हैं? लस्टरस होते हैं। लस्टर मतलब स्टूडेंट क्या है? मेटालिक शाइन। मतलब स्टूडेंट जो मेटल्स होते हैं वो कैसे होते हैं? लस्टरस होते हैं, शाइनी होते हैं, चमकीले होते हैं। कैसे होते हैं? चमकीले होते हैं। तो स्टूडेंट ये जो लस्टरस है ये भी मेटल की एक बहुत ही अलग सी प्रॉपर्टी है। जो नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी है sonorous, बहुत ही अजीब सी ये प्रॉपर्टी है। कौन सी? Sonorous. तो स्टूडेंट जो मेटल्स होते हैं वो कैसे होते हैं? Sonorous होते हैं। Sonorous का मतलब स्टूडेंट क्या होता है? मेटल प्रोड्यूस साउंड। तो स्टूडेंट ये जो मेटल्स होते हैं, स्टूडेंट ये जो मेटल्स होते हैं, मेटल्स क्या करते हैं? साउंड को प्रोड्यूस करते हैं। साउंड को क्या करते हैं? प्रोड्यूस करते हैं। तो स्टूडेंट मेटल साउंड को कैसे प्रोड्यूस करते हैं? जब स्टूडेंट ये जो मेटल्स होते हैं, ये मेटल्स किसी सॉलिड को हिट करते हैं। क्या करते हैं? किसी सॉलिड को हिट करते हैं, तब स्टूडेंट क्या होता है? एक मेटेलिक साउंड प्रोड्यूस होती है। क्या होती है स्टूडेंट? Metallic sound.
मेटेलिक साउंड प्रोड्यूस होती है, तब स्टूडेंट क्या होता है, एक अलग सी मेटेलिक साउंड प्रोड्यूस होती है। इसीलिए स्टूडेंट जो मेटल्स होते हैं, ये मेटल्स क्या होते हैं, sonorous होते हैं। क्या होते हैं स्टूडेंट, sonorous होते हैं। Most of the metal show this property. तो स्टूडेंट बहुत से ऐसे मेटल्स होते हैं जो ये प्रॉपर्टी क्या करते हैं, दिखाते हैं। तो स्टूडेंट sonorous ये भी मेटल की एक प्रॉपर्टी है। Then student जो नेक्स्ट मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टी है वो है Hardness. तो स्टूडेंट ये जो मेटल्स होते हैं, ये मेटल्स क्या होते हैं, मेटल्स आर वेरी हार्ड। ये कैसे होते हैं, बहुत ही कठिन होते हैं। मेटल्स कठिन होते हैं, कैसे होते हैं, हार्ड होते हैं। स्टूडेंट मेटल हार्ड क्यों होते हैं? तो स्टूडेंट मेटल हार्ड क्यों होते हैं? क्योंकि स्टूडेंट जो मोस्टली जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड होते हैं एट रूम टेम्परेचर। क्या होते हैं student, solid at room temperature. Mostly, mostly वो क्या होते हैं, solid at room temperature. अगर सॉलिड रहेंगे तो कैसे होंगे, सॉलिड कोई भी सब्सटेंस कैसा होता है, हार्ड होता है, राइट स्टूडेंट। सॉलिड में कोई भी सब्सटेंस कैसा होता है, हार्ड होता है। तो स्टूडेंट सोडियम एंड पोटेशियम ये जो दो मेटल्स है, ये मेटल्स हार्ड नहीं होते। सोडियम एंड पोटेशियम यहाँ क्या है, एक्सेप्शन है। तो स्टूडेंट जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है ductility, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, आपको ध्यान में रखना है। तो स्टूडेंट ductility क्या होता है, देखो स्टूडेंट ductility क्या होती है, ये जो प्रॉपर्टी होती है, ये प्रॉपर्टी क्या होती है, the property of metal by which they can be drawn into wire. Student ये ऐसी मेटल की प्रॉपर्टी है जिसमें स्टूडेंट क्या होता है, जो मेटल का कोई भी पार्ट्स होता है उस पार्ट से पतली पतली वायर्स निकाली जाती है। इस प्रॉपर्टी की वजह से मेटल का भारी मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ जिंक एंड आर्सेनिक ductile नहीं होते, इन दोनों में जो ductility है ये प्रॉपर्टी नहीं होती। क्या आपको पता है ductility ये जो प्रॉपर्टी है किस मेटल में ज़्यादा होती है? गोल्ड में सबसे ज़्यादा ductility होती है। आपको ये ध्यान में रखना है, जो गोल्ड होता है सबसे ज़्यादा ductile होता है। Then स्टूडेंट हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं Malleability. तो स्टूडेंट Malleability क्या होती है student, the property of metal by which they can be beaten into sheet. ये जो प्रॉपर्टी होती है इसमें स्टूडेंट जब हम मेटल्स को बीटन करते हैं तब उनसे क्या होती है, शीट फॉर्म होती है। क्या होती है स्टूडेंट, शीट फॉर्म होती है। जिंक एंड आर्सेनिक ये जो दो मेटल्स होते हैं इन दोनों में स्टूडेंट Malleability ये जो फिजिकल प्रॉपर्टी है मेटल्स की, ये प्रॉपर्टी एब्सेंट होती है। आपको ध्यान में रखना है स्टूडेंट, Malleability ये मेटल्स के अंदर एक अलग सी प्रॉपर्टी प्रेजेंट होती है।
Then student हम नेक्स्ट जो फिजिकल प्रॉपर्टी है मेटल की उसकी बात करते हैं। तो स्टूडेंट Conductivity, तो स्टूडेंट Conductivity क्या होती है? ये भी स्टूडेंट फिजिकल प्रॉपर्टी होती है मेटल की। Metals are good conductor of heat and electricity. तो स्टूडेंट ये जो मेटल्स होते हैं, ये मेटल्स हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी का क्या होते हैं स्टूडेंट? गुड कंडक्टर होते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है, टंगस्टन यहाँ एक्सेप्शन है। सिल्वर, कॉपर, गोल्ड ये जो मेटल्स है, ये metals good conductor of heat and electricity के होते हैं। अगर स्टूडेंट सिल्वर की बात करें, अगर स्टूडेंट सिल्वर की बात करें तो स्टूडेंट ये जो सिल्वर मेटल होता है, ये मेटल स्टूडेंट हंड्रेड परसेंट क्या होता है? Good conductor of heat and electricity का होता है। स्टूडेंट जो लास्ट फिजिकल प्रॉपर्टी है मेटल्स की, high melting and boiling points. मतलब स्टूडेंट जो मेटल्स होते हैं, मेटल्स का high melting and boiling point होता है। स्टूडेंट मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? स्टूडेंट मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? Melting point is the temperature at which materials changes from solid to liquid. आपको ध्यान में रखना है, मेल्टिंग पॉइंट में क्या होता है, जो मटेरियल्स होता है, material changes from solid to liquid, solid से वो कन्वर्ट होता है लिक्विड में। किसमें स्टूडेंट? मेल्टिंग पॉइंट में। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है student? Boiling point is the temperature at which materials changes from liquid to gas. Boiling point में स्टूडेंट क्या होता है, जो मटेरियल्स होता है वो चेंज होता है लिक्विड टू गैस। तो आपको ध्यान में रखना है मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है एंड बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। स्टूडेंट जो मेटल्स होते हैं, मेटल्स का high melting and boiling point होता है। तो I hope student आपको समझ में आया होगा physical properties of metals.